हेलो एवरीवन, ये टाटा स्टील चेस मास्टर्स का राउंड टेन का एक गेम है जिसमें वाइट में परम मकसूदलू खेल रहे हैं और यहाँ पे ब्लैक में मैग्नस कार्लसन खेल रहे हैं। तो वाइट ने यहाँ पे जो स्टार्टिंग की डी फोर से की, यहाँ पे जवाब में डी फाइव आया, सी फोर, ई सिक्स और यहाँ पे क्वीन गैम्बिट डिक्लाइन, उसके बाद नाइट सी थ्री और knight F six standard move. यहाँ पे सी टेक्स डी फाइव हुआ और ई टेक्स डी फाइव और बिशप जी फाइव आया, प्रॉबेबली इस नाइट को पिन करने के लिए जो यहाँ पे नाइट है, और आप इस नाइट को सेंटर में जो ये पॉन है उस पर आप अटैक कर सको फ्यूचर में, पॉसिबली ये आइडियाज़ हो सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आया बिशप ई सेवन, जो कि आप इस पिन को जो है नेक वो कर रहे हो, नलीफाई कर रहे हो, ताकि आप इस पॉन पे जो अटैक हो रहा है इस नाइट के थ्रू उसको हम बचा सके। तो यहाँ पे आया ई थ्री, जो कि आप इस पॉन को डिफेंड कर रहे हो और फ्यूचर में आप जो है बिशप को आगे निकाल सकते हो, डेवलप कर सकते हो। तो यहाँ पे आया एच सिक्स, तो आप इस बिशप को क्लेम कर रहे हो कि आप यहाँ से हटिए और यहाँ से अपना जो पिन वाला गेम खेल रहे हो वो निकल लिए यहाँ से। तो बिशप गया एच फोर पे, वो फिर यहाँ पे जो पिन वाला गेम है वो चलता रहा। तो उसके बाद आया यहाँ पे बिशप जी फोर, तो उन्होंने बोला ठीक है आप अपना गेम खेलिए, हम आपके क्वीन पे अटैक करते हैं और यहाँ पे जो नाइट है उसको आप प्लेस कर सकते हो आराम से और बिशप को ला सकते हो अगर आपको क्वीन को यहाँ से हटाना नहीं है। तो यहाँ पे क्वीन हटाते हुए जो है वाइट ने चेक दिया, तो उन्होंने बोला ठीक है कोई बात नहीं, बिशप आ गया कोई बात नहीं, अटैक कर रहा था तो हम भी आपके राजा पे अटैक करते हैं। तो उसके बाद आया सी सिक्स, उस चेक को डिफेंड किया सिंपली। आप पॉन से जो था ब्लॉक कर दिया है कि अब आपका जो चेक है वो यहाँ पे हट गया, लेकिन आपकी क्वीन है एक आ, एक स्क्वायर पे प्लेस कर दिया है जहाँ पे वो एक्टिविटी दिखा सकती है। बट अब देखते हैं आगे क्या होता है। यहाँ पे बिशप डी थ्री आया जो कि वाइट ने चला, और उसके बाद यहाँ पे आया कैसल, तो यहाँ पे कैसल कर दिया है ब्लैक ने। यहाँ पे एच थ्री हुआ, फिर वही बिशप वाला गेम जो आप बिशप पे अटैक कर रहे हो। तो यहाँ पे खेला गया बिशप एच फाइव, बिशप को उस डायगोनल से हटाया। पॉसिबली जब भी आप देखते हो ना यहाँ पे आप कैसल नहीं कर पाओगे क्योंकि राजा जिस स्क्वायर पे जाने वाला है वहाँ पे चेक पड़ रहा है। तो यहाँ पे पहले क्वीन सी टू खेला, जो क्वीन था उस इस वाले स्क्वायर पे, इस वाले डायगोनल पे आप पूरा डबल अटैक कर रहे हो। उसके बाद यहाँ पे जो है सेंटर में पहले सी फाइव खेला गया और उसके बाद यहाँ पे queen side sorry king side यहाँ पे एक्सपेंशन करते हुए पॉन से आपने यहाँ पे बिशप पे भी अटैक किया। तो अब बिशप के पास ज़्यादा स्क्वायर नहीं है, एक ही स्क्वायर ही है। तो आप क्या करोगे, बिशप से पहले आपने कैप्चर किया आ, कोई बात नहीं, आपने पहले पॉन था सेंटर में, पहले उसको इक्वल किया कि यहाँ पे जो पॉन है, अगर आपका बिशप मूव होता है तो ये पॉन पे डिफेंस भी ख़त्म हो रहा है, तो पहले आपने पॉन को कैप्चर किया, आपके नाइट पे अटैक है, आप कैप्चर कर सकते हो, कोई बात नहीं, कर लो, मैं आपके नाइट को कैप्चर कर लूँगा। तो इस आइडिया से पहले यहाँ पे ई टेक्स डी फोर हुआ, लेकिन अभी प्रेशर इस वाले बिशप में है ही, तो बिशप को तो आपको बचाना पड़ेगा। तो बिशप आया जी सिक्स पे और यहाँ पे कैप्चर किया उस बिशप को और उसको एफ से, जो हमारा पॉन था इस वाले एफ से जी सिक्स को कैप्चर किया। तब आप क्वीन से इसको ईजिली कैप्चर कर सकते हो क्योंकि अब ये एक फ्री पॉन है। तो इसके बाद ये नाइट आया जो कैप्चर किया नाइट जी फोर पे। तो आप इस मूव को देख रहे होंगे, नाइट को सेक्रीफाइस क्यों किया? आप सिंपली जो है, जो ये बिशप है आपके यहाँ पे, वो कैप्चर कर सकते हैं हम इजीली। तो नाइट को पहले यहाँ से हटाया। दूसरा आप क्या है, इस वाले स्क्वायर पे भी आप जो है प्रेशर बना रहे हो। दूसरा, अगर आप इसको कैप्चर करो डायरेक्ट तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि चलो अब सीधा हम कैप्चर ही करेंगे, ठीक है। तो इस, इस इसके बाद जब हम कैप्चर करेंगे तो सीधा चेक आएगा और जो ये नाइट है उसको हम बचा सकते हैं, तो आप एक पीस अप हो जाओगे। आ, तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। पीस अप तो नहीं होंगे एक्चुअल में, आपके पास दो नाइट है और काफ़ी एक्टिविटी है आपके जो सेंटर में है, पूरे ओपन फाइल हो गया और नाइट को आप डेवलप करके रुक भी ला सकते हो, काफ़ी चीज़ें हो सकती हैं यहाँ पे। तो पॉसिबली यहाँ पे जो मूव चली गई वो नाइट टेक्स जी फोर, फिर क्वीन से यहाँ पे पहले चेक दिया गया और क्वीन से जब चेक पड़ा है तो आपको डिफेंड करना पड़ेगा किंग को, तो किंग डिफेंड हुआ रुक एफ सेवन से ब्लॉक करके। तो यहाँ पे जो वाइट ने पहले कैप्चर किया नाइट को और यहाँ पे बिशप को कैप्चर किया। तो यहाँ पे नाइट आया सेंटर में इस इस पे अटैक करते हुए। तो सबसे पहले तो क्वीन थी जो, उसको पहले आ, जो है चैलेंज किया कि एक्सचेंज करना है, तो उसके बाद यहाँ पे एक्सचेंज कर दिया और बिशप से आपने बैक किया क्योंकि बिशप पे तो अटैक था ही, तो उसी पीस जिस जिस पीस को बचाना था उसी पीस से आपने यहाँ पे जो कैप्चर किया क्वीन को। तो आपका अभी गेम बिल्कुल इक्वल है। यहाँ पे नाइट टेक्स डी फाइव हुआ, जो पॉन था उसको कैप्चर किया और उसके बाद यहाँ पे नाइट को डेवलप किया सी सिक्स पे। तो यहाँ पे पहले जो ये आ, आपके पॉन है उसको डिफेंड किया क्योंकि ये तो डिफेंडेड था, यहाँ पे दो डिफेंडर हैं और यहाँ पे दो अटैकर हैं। तो अब देखते हैं आगे, रुक ई एट आया, सबसे पहले चेक आया, जो रुक यहाँ पे डेवलप नहीं था उसको डेवलप भी किया और साथ में चेक दिया, एक टेम्पो गेन किया। यहाँ पे नाइट ई थ्री आया, तो नाइट को पीछे भी लेके गए और साथ में डिफेंड भी किया। वेल, जो डिफेंड भी किया इस नाइट ने और काफ़ी अच्छी मूव है ये भी। और यहाँ पे रुक ई फोर आया तो इस पे और प्रेशर बनाया हमने इस पॉन पे। तो यहाँ पे आया डी फाइव। तो जो प्रेशर बना था उसने बोला ठीक है अब इस वाले स्क्वायर पे करो, अब जो काम करना था, जो इस वाले स्क्वायर पे तो आपने तीन अटैकर लगा दिए, चलो अब इस वाले स्क्वायर पे आते हैं। तो ये भी अच्छा था वाइट का। यहाँ पे नाइट बी फोर आया तो अब बोला ठीक है हम करेंगे इसी स्क्वायर पे अटैक। तो <laughs> यहाँ पे जो है अटैक शुरू करना शुरू किया, उस बोला चलो अब इस पे एक हो गया तो अब इस वाले पे करो। तो नाइस है, यहाँ पे पॉन को पुश करते जाओ, बोले कि अब दिखाओ इसमें अटैक करके। तो यहाँ पे सबसे पहले नाइट ने क्या किया, चेक दिया। हमने बोला कि ये पॉन गेम हम नहीं खेल रहे, हम सीधा राजा पे अटैक करेंगे। तो उसके बाद यहाँ पे राटा सॉरी राजा किंग पे अटैक हुआ। तो किंग आया ई टू पे और यहाँ पे नाइट को कैप्चर किया ई थ्री पे, और उसके बाद यहाँ पे एफ टेक्स ई थ्री हुआ और रुक टेक्स यहाँ पे जो पॉन था उसको कैप्चर किया, और यहाँ पे डी फाइव पे आया रुक, और उसके बाद यहाँ पे ब्लैक ने खेला रुक डी सेवन। जो यहाँ पे पॉन है उस उसको बढ़ने से रोका, क्योंकि पॉन <laughs> थोड़ा थोड़ा चलते चलते यहाँ पे क्वीन बनने जा रहा था मटक मटक के। लेकिन यहाँ पे जो रुक एफ वन आया सबसे पहले, जो ये फाइल है उनको कवर करो पहले और अपने किंग के पास रखो ताकि जो रुक है वो डिफेंडेड रहे और डिफेंस में भी काम आए। तो यहाँ पे बिशप टेक्स बी टू हुआ, जो पॉन था उसको कैप्चर किया और रुक को यहाँ पे पीछे लेके गए। प्रॉब्ली यहाँ पे आई थिंक जो वाइट है थोड़ा टाइम में कम था, तो आई थिंक इसलिए वो ज़्यादा एक्यूरेट मूव नहीं खेल पा रहे थे। लेकिन यहाँ पे जो ब्लैक है बहुत अच्छी मूव है वो चल पा रहे थे, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा था। टाइम एक फैक्टर होता है इस गेम में। तो यहाँ पे रुक डी फाइव आया। अभी जो मूव है टाइम गेन करने के लिए, क्योंकि ऐसे कोई चलता नहीं है, क्योंकि जो एक साथ दो मूव लगातार जो है उनको चली गई, तो पॉसिबली यहाँ पे टाइम गेन करने के लिए वाइट ने ये चली है। और उसके बाद रुक बी फोर आया इस पॉन पे डिफेंस, और यहाँ पे जो स्क्वायर है उसको कवर करते हुए, तो यहाँ पे पहले किंग को डेवलप किया, किंग एफ सेवन पे सेंटर पे ला रहे हैं ताकि इस पॉन पे आप क्या करो, प्रेशर बनाओ, इस पॉन को विन करो, क्योंकि ये बहुत ही एडवांस पॉन है। तो यहाँ पे रुक वन डी थ्री आया और उसके बाद किंग जो है सेंटर पे आप इस पॉन पे अटैकर लगाते हुए जा रहे हो, और उसके बाद यहाँ पे नाइट डी टू आया। ऑल राइट, तो सबसे पहले जो आपका ये पॉन है उस पर कैप्चर करने की थ्रेट हुई, तो यहाँ पे ए थ्री हुआ, आपने डिफेंड किया उसको। उसके बाद रुक ने वो कैप्चर कर दिया। ओके, तो आपके पास आइडिया है कि आप रुक को कैप्चर करोगे, आपको पॉन भी मिलेगा, और जो ये डिफेंडेड आपका रुक था इस वाले रुक से उसको आप कैप्चर करोगे। तो ये आइडिया से जो है रुक को, रुक ने उस पॉन को कैप्चर किया। तो रुक टेक्स ई ए थ्री हुआ और यहाँ पे जो पॉन था उसको कैप्चर किया, और उसको एक और मतलब पॉन मिल गया, लेकिन जो ये एडवांस पॉन था उसको किंग ने कैप्चर किया। तो यहाँ पे बहुत अच्छा गेम खेला गया। और उसके बाद यहाँ पे नाइट आया आपका ई फोर पे चेक करते हुए दो फॉर्क लगाए हैं। तो अब देखते हैं क्या होता है। उसके बाद यहाँ पे किंग ने बोला चलो हम सीधा सेंटर पे ही खेलेंगे, तो किंग डी फाइव आया और नाइट ने जो बिशप था उसको कैप्चर कर दिया। तो यहाँ पे अभी तीन पॉन है ब्लैक के पास और यहाँ पे वन पॉन है वाइट के पास। तो यहाँ पे हुआ रुक ए फाइव चेक और जो किंग है, जो पॉसिबल स्क्वायर है, ये वाला जो फाइल है उसको कवर करने के लिए यहाँ ये पहुँच गया ताकि जो ये किंग है यहाँ पे आ ना सके। तो यहाँ पे सबसे पहले रुक एफ फाइव आया, जो भी पॉन है उनको कैप्चर करने की तैयारी हुई। तो यहाँ पे रुक डी सिक्स आया, उसको बचाया। फिर रुक जो है चेक दिया किंग को, तो किंग जो है बी वाले जो फाइल है उसको कवर करने के लिए चल पड़ा। तो यहाँ पे रुक फिर से एफ फाइव आया और किंग ए फोर पे आया, फिर से जो है रुक ने चेक दिया एफ फोर पे, फिर किंग ए फाइव आया और उसके बाद यहाँ पे रुक जो है वो एच फोर आया। तो ये वाले जो पॉन है उस पर अटैक किया। तो अब मौका जो मिला था वो पॉन पुश करने का यहाँ पे मिल गया। तो पॉन को पुश किया यहाँ पे ब्लैक ने, पॉसिबली इस पॉन को क्वीन बनाने की तैयारी है। तो यहाँ पे रुक कैप्चर एच सिक्स, बी फोर और ई फोर, यहाँ पे आप इसको बेसिकली इस पॉन को विन करना चाहते हो फॉर्क लगा के, बट आप विन कैसे करोगे? आप ओके यहाँ पे कैप्चर करोगे, कैप्चर करोगे और आपका पॉन यहाँ पे धीरे धीरे आगे बढ़ेगा। लेकिन उससे पहले जो यहाँ पे मूव खेलेगी वो किंग ए फोर खेलेगी और यहाँ पे ई फाइव आया। ठीक है, आपने इस पॉन को कैप्चर करने के लिए तैयारी की, क्योंकि ये पॉन आप ऐसे कैप्चर नहीं कर सकते क्योंकि आपका रुक हैंगिंग है। और उसके बाद तो आप इस रुक को मूव कर सकते हो, पर आपका फिर यहाँ कैप्चर कर लेगा पॉन को और आप इसको फिर कैप्चर नहीं कर सकते। पर हाँ, इस पॉन को कैप्चर कर सकते हो, चेक देखें। तो यही हुआ, रुक ई सिक्स आया, कैप्चर किया और उसको चेक देते हुए कैप्चर किया। तो यहाँ पे किंग डी वन आया और यहाँ पे जो फाइल है उनको कब्जे में रख दी है ताकि इस किंग को इसके अंदर जाने नहीं दिया जाए, इस घर के अंदर जो हमारा क्वीन बनने वाला घर है। और उसके बाद यहाँ पे रुक ए सिक्स चेक, किंग को बी थ्री किया, रुक D six, king A three और उसके बाद यहाँ पे फिर से चेक रिपीट करते हुए मूव यहाँ पे, लेकिन बार बार नहीं होता क्योंकि अब तो क्वीन बनानी है। तो यहाँ पे रुक डी सिक्स आया, पॉन को पुश किया और उसको फिर से पीछे लेके गए रुक डी एट पे और किंग जो है बी वन स्क्वायर पे पहुँच गया जहाँ पे क्वीन बनने के लिए तैयारी है। तो किंग डी टू आया और यहाँ पे पॉन को पुश किया और फिर यहाँ पे रुक ए आया, तो यहाँ पे चेक दिया और चेक देने के बाद आप क्या करोगे, किंग को मूव करोगे कहीं ना कहीं, तो फिर आपका जो है रुक यहाँ पे आ जाएगा और किंग जो है मूव हो जाएगा और यहाँ पे पॉन बना लेगा। तो सॉरी पॉन को पुश करके यहाँ पे क्वीन बना लेगा। तो ये इस पॉइंट पे फिर जो वाइट ने रिज़ाइन कर दिया आई थिंक यहाँ पे मूव 56 पे। तो ये थी विक्ट्री यहाँ पे मैग्नस कार्लसन की। आई होप आपको ये गेम अच्छा लगा होगा। Thank you.